अस्सलाम वालेकुम, hi everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Tandoori Chicken Tikka की रेसिपी, वो भी बिना अवन के, यानी कि हम इसको चूल्हे पर बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ हम ले रहे हैं वन के जी Chicken. तो इसको हमने अच्छे से वॉश करके साफ़ करके एक आधे एक घंटे के लिए आप इसको छन्नी में रख दीजिए ताकि इसका सारा जो एक्सेस वाटर है वो निकल जाए और इस पर आस, आसानी से मैरिनेशन कोट हो सके। और हमें चाहिए टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। यहाँ हम ले रहे हैं वन टेबलस्पून चाट मसाला, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, थ्री टेबलस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून हल्दी और टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर मैं यहाँ वन टेबलस्पून ले रही हूँ। और इसके अलावा हम वन टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए, इससे बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। और इसके अलावा हमें चाहिए ऑरेंज फूड कलर, ये ऑप्शनल है, मैं यहाँ पे टू टीस्पून ले रही हूँ। और इसके बाद हमें चाहिए Chicken मसाला, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं जो आपको पसंद हो, और वो मैं ले रही हूँ यहाँ पे वन टेबलस्पून। अब हमें चाहिए दही, तो ये अराउंड फोर टेबलस्पून दही है। इसके बाद हमें चाहिए अदरक और लहसुन का पेस्ट, ये थ्री टेबलस्पून है अदरक और लहसुन का पेस्ट। और कुकिंग ऑयल हमें चाहिए टू टेबलस्पून। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए। अब हम एक बड़ा बोल ले लेंगे और उसके अंदर हम दही डालेंगे और डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। और अब हम डाल रहे हैं लेमन जूस। और अब हम सारे ड्राई स्पाइसेस डाल देंगे। तो इस Chicken को हम मैरिनेट करके ओवरनाइट रख देंगे तो ये बहुत अच्छे से मैरिनेट हो जाएगी। और अब हम ये सब चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें मैंने कच्चा पपीता यूज़ नहीं किया है क्योंकि मैं यहाँ पे Chicken को ओवरनाइट मैरिनेट करके रख दूँगी, तो जब हम नेक्स्ट डे इसको फ्राई करेंगे तो ये अच्छे से गल जाएगी। लेकिन अगर आपके पास टाइम कम है तो फिर आप पपीते का पेस्ट, कच्चा पपीता जो होता है उसका पेस्ट बनाकर इसमें ऐड कर सकते हैं। और मैं जो Chicken यूज़ कर रही हूँ ये भी जल्दी गलने वाली Chicken है। अगर आप देसी Chicken यूज़ करेंगे तो उसमें भी पपीता बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कच्चे पपीते का पेस्ट उसमें ज़रूर यूज़ कर लीजिएगा, या फिर मीट टेंडराइज़र आता है वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा मैरिनेशन जो है बहुत अच्छे से तैयार हो गया। अब इसमें हम सभी Chicken पीसेस ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये जो Chicken है ये बिल्कुल अवन में जैसे बनता है ना उसी तरह का बनेगा, लेकिन हम इसको अवन में नहीं चूल्हे पर बना रहे हैं। और इसको ओवरनाइट हम मैरिनेट करके फ्रिज में रखेंगे तो इससे ये बहुत फ्लेवरफुल बनेगी।
और अब लास्ट में हम इसमें कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप देसी Chicken यूज़ कर रहे हैं तो इस पॉइंट पर आप कोई भी मीट टेंडराइज़र डाल दें या तो फिर कच्चे पपीते का पेस्ट ऐड कर दें अराउंड वन टेबल स्पून और अच्छे से मिक्स करके फिर रात भर इसको हम फ्रिज में रख देंगे। तो ये अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा और नेक्स्ट डे बहुत टेस्टी इसकी डिश तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम इसको कवर करके फ्रिज के अंदर रख देंगे और नेक्स्ट डे हम इसको निकाल कर फ्राई करेंगे। तो ये नेक्स्ट डे की क्लिपिंग है। मैंने Chicken को फ्रिज से बाहर निकाल के रख लिया था। तो जब भी आपको Chicken बनाना हो तो आप उसको एटलीस्ट दो घंटे पहले फ्रिज से बाहर निकाल के रख दें ताकि वो रूम टेम्परेचर पे आ जाए और उसके बाद आप इसको फ्राई करें तो ये बहुत अच्छी बनेगी। तो मैंने भी Chicken को दो घंटे पहले निकाल लिया था ताकि वो रूम टेम्परेचर पे आ जाए। और अब ये देखिए हम इसको फ्राई करने की तैयारी कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे टू टेबल स्पून ऑयल जो है वो गर्म होने के लिए रखेंगे। एक बड़ा पैन ले लेंगे हम और उसमें हम ये पीसेस ऐड करेंगे। और जो पैन है हम उसमें पीसेस को बहुत ओवर क्राउडेड नहीं कर देंगे पैन को। पीसेस जो है वो बहुत हमें ध्यान से डालना है कि ये क्राउडेड ना हो। और अभी देखिए मैंने एक टाइम पे इसमें पाँच ऐड करे हैं पीसेस। और स्टार्टिंग में हमें चूल्हा हाई रखना है ताकि ये अच्छी तरह से जो है वो उसमें कलर आए। ये देखिए हमने हाई फ्लेम रखा है तो हाई फ्लेम हमें रखना है अराउंड दो मिनट तक। हाई फ्लेम पर रखने से मॉइस्चर भी जो है वो इवेपरेट होगा और कलर भी जो है वो बहुत अच्छा ब्राउनिश सा आएगा। ये देखिए अब हम दो मिनट बाद जब हम इसको टर्न कर रहे हैं तो कैसे ये ब्राउनिश कलर आया है तो ये देखिए इस तरह से ये कलर आएगा। और अब हम टर्न कर रहे हैं तो इस टाइम पर हम फ्लेम को जो है वो मीडियम कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छा कलर आया इसमें। अब हम दो मिनट मीडियम फ्लेम पर रखेंगे और उसके बाद लो फ्लेम करके इसको कवर कर देंगे। तो इस तरह से कवर करके हम अराउंड पाँच सात मिनट इसको पकाएंगे बिल्कुल धीमी फ्लेम पर, लो फ्लेम पर। तो अब चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं, हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये हल्का हल्का कलर आया दूसरे साइड पर। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा मैरिनेशन था ना उसमें से कुछ हम मैरिनेशन इस तरह ब्रश की मदद से इसके ऊपर लगा देंगे। और ये जब हम दोनों साइड से सेक लेंगे ना उसके बाद हमें ये लगाना है, तो इससे जो है वो टेस्ट भी और अच्छा आएगा और कलर भी बहुत अच्छा आएगा। तो इस तरह से हम ब्रश को मैरिनेशन में डिप करके अच्छे से कोट कर लेंगे। आप चाहें तो एक बड़ा पैन ले सकते हैं या तो फिर आप दो चूल्हे पर दो पैन रखकर बना सकते हैं ये। और ये देखिए कितने अच्छे से जो है वो मसाला पूरा स्प्रेड हो चुका है इसमें। अब हम इसको टर्न करेंगे केयरफुली।
तो हमें इसको अब जो है वो लो फ्लेम पर ही पकाना है ताकि ये अंदर तक जो है वो कुक हो जाए। और अब हम दूसरे साइड भी इस पर मसाला स्प्रेड कर देंगे अच्छे से। देखिए मैंने अच्छे से जो है वो मसाला कोट कर दिया है। तो इस तरह से हम बनाएंगे तो ये बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल की बनेगी Chicken Tikka और बिल्कुल तंदूरी स्टाइल की बनेगी। और ये देखिए हम बिल्कुल डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं, इसको थोड़े से ऑयल में ही फ्राई कर रहे हैं ताकि बिल्कुल तंदूर वाला फ्लेवर आए इसमें। तो ये देखिए अच्छे से मसाला जो है वो मैंने कोट कर दिया है इस पर। अब कवर करके हम इसको अराउंड और छः से सात मिनट तक पकाएंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। चलें अब चेक कर लेते हैं। ये देखिए अभी अच्छे से पक गई है। तो अब हम चूल्हा ऑफ कर देंगे और इसकी प्लेटिंग करेंगे। तो ये देखिए हमने इसकी प्लेटिंग कर दी है और हमने इसके साथ सैलड सर्व किया है। आ, हमने इसमें कोयला यूज़ नहीं किया। अगर आप चाहें तो स्मोकी फ्लेवर देने के लिए इसमें जिस एक बर्तन में आप ये Chicken पीसेस रख के सेंटर में गरम कोयला रख के उसके ऊपर कुकिंग ऑयल डाल देंगे और फिर उसको कवर करेंगे तो बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आएगा। तो मुझे स्मोकी फ्लेवर नहीं चाहिए था Chicken में, इसलिए मैंने यूज़ नहीं किया। लेकिन अगर आपको स्मोकी फ्लेवर पसंद है तो आप ये मेथड ट्राई करिए, बहुत अच्छी बनेगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ and thank you so much for watching. Bye.